Hello friends, welcome back to another video. उम्मीद करता हूँ आप लोग काफ़ी अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ जो तरीका शेयर करने वाला हूँ, जो ऑप्शन आप लोगों को बताने वाला हूँ, या फिर कह सकते हैं जो प्लगइन हम आज यूज़ करने वाले हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल तो वो बिल्कुल फ्री है। आज की इस वीडियो में हम जो कुछ भी सीखने वाले हैं, जो भी डिज़ाइनिंग के ऊपर करने वाले हैं, डेवलपमेंट के ऊपर करने वाले हैं, सब कुछ फ्री रिसोर्सेज के साथ होने वाले। पहली बात तो सबसे अच्छी ये है। सेकेंडरी, इसमें जो कुछ भी हम यूज़ करने वाले हैं सिर्फ एक प्लगइन और एक थीम की हेल्प के साथ करने वाले हैं और बहुत ही अमेजिंग अमेजिंग ऑप्शंस को हम यूज़ करने वाले हैं, जिनके लिए हम अलग अलग बहुत सारे प्लगइन्स को यूज़ करते हैं एलिमेंटर के अंदर। मगर ये अपने आप में एक ऐसा ऑप्शन है जिसको यूज़ करने के लिए आपको सिर्फ एक प्लगइन और एक थीम का यूज़ करना पड़ेगा। मगर इसका मतलब ये नहीं है कि हमें कुछ कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़े। कॉम्प्रोमाइज़ बिल्कुल नहीं करेंगे। अगर हम उसकी परफॉर्मेंस की बात करें तो उसकी स्पीड बाकी डिज़ाइनिंग की जो हमारी वेबसाइट्स बनती हैं उनसे अच्छी होगी, उसकी जो परफॉर्मेंस है वो बहुत अच्छी होगी एंड डिज़ाइनिंग हम बिल्कुल अपने हिसाब से अपने कस्टमाइजेशन पूरी कर सकते हैं। और किसी भी तरह का बिजनेस हो आपका, आपको उसको ऑफलाइन से ऑनलाइन लेके आना है तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत यूज़फुल होने वाली है। चाहे आपका खुद का बिजनेस हो, अपने लिए website बनानी हो, या फिर आप किसी क्लाइंट के लिए काम करते हो, freelancer हो, web designer हो, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल हो सकती है, क्योंकि इसके अंदर मैं बहुत सारी चीज़ें बताने वाला हूँ जो कि आपके लिए आगे जाके हेल्पफुल होने वाली है। तो ज़्यादा बातें ना करते हुए सीधे चलते हैं लैपटॉप स्क्रीन के अंदर। पहले मैं आपको बताऊंगा कि मैं क्यों इसको यूज़ करने के लिए बोल रहा हूँ, इसके बेनिफिट्स क्या हैं, देन उस प्लगइन के बारे में बताऊंगा मैं आपको। देन उसके बाद मैं उस प्लगइन को कैसे यूज़ करना है, उसको कैसे इंस्टॉल करना है, उसकी सारी सेटिंग्स हो गई, उसमें जितनी भी फंक्शनैलिटी हैं सबके ऊपर वन बाय वन हम बात करेंगे। एंड बहुत ही अच्छा प्लगइन है, मुझे तो सच में बहुत अच्छा लगा क्योंकि काफ़ी सारी चीज़ें इसने सॉल्व कर दी हैं। मार्केट में आज के टाइम पे हमें अलग अलग चीज़ों के लिए अलग तरह के ऑप्शन को यूज़ करना पड़ता था, बट इसको यूज़ करने के बाद मुझे लगा कि हाँ, वन एंड ओनली सॉल्यूशन है, बाकी प्लगइन्स की यहाँ पे कोई ज़रूरत नहीं है। तो हम सबसे पहली बात यहाँ पे जितने भी एक्स्ट्रा प्लगइन हैं उनको बाय कर सकते हैं और एक प्लगइन के दम पे पूरी website को क्रिएट कर सकते हैं। तो चलते हैं मेरे लैपटॉप स्क्रीन के अंदर, वहाँ पे वीडियो को डिटेल में शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, जैसे कि आप लोग देख रहे हैं हम अपनी लैपटॉप स्क्रीन के अंदर यहाँ पे आ चुके हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे लिखा हुआ है designing beautiful website with free WordPress page builder, say goodbye to extra plugins. Yes, why to use this plugin, इस प्लगइन को हमें यूज़ क्यों करना चाहिए या फिर मैं इसको रिकमेंड क्यों कर रहा हूँ, उसके मैंने कुछ पॉइंट्स बना रखे हैं जो कि बहुत ही अमेजिंग होने वाले हैं। वन बाय वन आप लोगों को मैं बताता रहता हूँ। यहाँ पे no need to install extra plugin, like हमें कोई फॉर्म क्रिएट करना होता है तो हम W P form, contact form को यूज़ करते हैं। कोई स्लाइडर हम यूज़ करना होता है तो स्लाइडर के लिए अलग से प्लगइन हम यूज़ करना पड़ता है। कुछ हमें रिव्यू करना है किसी चीज़ के बारे में, कोई स्कीमा ऐड करनी है तो उसके लिए रिव्यू के लिए अलग से प्लगइन्स को हम यूज़ करते हैं। कुछ पोस्ट शेयरिंग के लिए हमें अपने आर्टिकल्स को शेयर करना है तो उसके लिए हम अलग से प्लगइन्स को यूज़ करते हैं। कुछ टैब वगैरह, टैब्स वगैरह का ऑप्शन रखना है, अकॉर्डियन रखना है, कुछ हमें कह सकते हैं कि एफ ए क्यू टाइप कुछ करना है तो उसके लिए अलग से प्लगइन्स को हम यूज़ करते हैं। कुछ गैलरी ऑप्शन रखना है जिसके अंदर कि हम फिल्ट्रेशन रखते हैं कि अलग अलग कैटेगरी को शो करना है, कैसे करना, सबके लिए अलग अलग प्लगइन्स को हम यूज़, इवन बहुत सारी चीज़ें हैं अभी आगे जाके आपको पता चलने वाली हैं। मगर जो ऑप्शन आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ उसमें सिर्फ और सिर्फ एक प्लगइन की आपको ज़रूरत पड़ेगी, उसी के अंदर सारे ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। इसका मतलब कोई एक्स्ट्रा रिसोर्स आपकी website के ऊपर या फिर आपकी होस्टिंग पे नहीं पड़ने वाली। सेकंड थिंग, यहाँ पे आपको एक भी एक मतलब कोड का सी भी नहीं लिखना पड़ेगा, कोई कोडिंग की यहाँ ज़रूरत नहीं है, सब कुछ बहुत ईजी टू यूज़। अगर आप लोग एक नॉर्मल अपना सोशल नेटवर्क को हैंडल कर रहे हैं, फेसबुक को ऑपरेट कर रहे हैं, ट्विटर हैंडल कर रहे हैं, तो आप एक website को बहुत आराम से बना सकते हैं। तो कोई भी यहाँ पे बहुत टेंशन वाली बात नहीं कि website कैसे बनती है। सारी चीज़ें आप लोगों के सामने करूँगा, स्टेप बाय स्टेप करूँगा, बस आपको ध्यान से देखना है। सेकंड, यहाँ पे क्रिएटिव एंड यूनिक बहुत सारे इनके प्रीमेड ब्लॉक्स मिल जाते हैं, जो कि मैं आपको बता रहा हूँ कि सारे प्लगइन्स को यूज़ नहीं करना पड़ता। तो ब्लॉक के फॉर्मेट में उन्होंने ऐसे ऑप्शन बना दिए कि उसको यूज़ करके हम उन प्लगइन के बिना हेल्प के वो ऑप्शंस अपनी website के अंदर ऐड कर सकते हैं। एंड उसके बाद यहाँ पे बहुत सारे आपको प्री मेड इनके बने बनाए टेम्पलेट्स मिल जाते हैं, जो कि टेम्पलेट नहीं है खाली, मतलब नाम टेम्पलेट बोलना पड़ता है, उसका डिज़ाइन बहुत ही ज़बरदस्त होता है। टेम्पलेट्स मिल जाते हैं, यहाँ पे वायर फ्रेम मिल जाते हैं, पैटर्न्स मिल जाते हैं। वायर फ्रेम मतलब कि अगर आप एक डिज़ाइनर हैं, freelancer हैं, client के साथ पहले आपको वायर फ्रेम शेयर करना पड़ता है, तो आप वायर फ्रेम की हेल्प से भी फटाफट से अपना डिज़ाइन क्रिएट करके client के साथ शेयर कर सकते हैं। एंड पैटर्न्स मिल जाते हैं बहुत सारे, जैसे कि कुछ हो गया हीरो सेक्शन हो गया, नेविगेशंस हो गए, आपका अबाउट अस सेक्शन हो गया, सर्विसेज का सेक्शन हो गया, कॉन्टैक्टर्स का सेक्शन हो गया। इस तरीके के कुछ पैटर्न्स भी होते हैं इसके अंदर, जो कि आप किसी सेक्शन में कुछ ऐड करना चाहते हैं, सीधा वहाँ से उठाया ऐड कर लिया, आपका डिज़ाइन वो सेक्शन रेडी, ठीक है। इसके अलावा ये लाइट वेट है, हाई परफॉर्मेंस है, क्योंकि सब कुछ एक ही जगह एक ही चीज़ में मिल जाता है, अलग अलग रिसोर्सेज की ज़रूरत नहीं पड़ती, अलग अलग आपके जावा स्क्रिप्ट्स नहीं यूज़ होती, अलग अलग सी एस एस नहीं यूज़ होती, अलग अलग कोड्स को यूज़ नहीं करना पड़ता। तो ये अपने आप में बहुत ही ऑप्टिमाइज है। प्लस ये वर्डप्रेस का जो बाय डिफ़ॉल्ट बिल्डर है, जो गुटनबर्ग है, उसकी हेल्प से ही हम सब कुछ करने वाले हैं, कोई Extra Page Builder को हम यहाँ यूज़ नहीं करने वाले। तो ये तो थी बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बातें जो मैंने आपके सामने की हैं। प्लस यहाँ पे built in S C O feature यहाँ पे आपको मिलते हैं, जैसे कि आपका जो स्कीमाज होते हैं, जैसे कि आपका हाउ टू स्कीमा हो गया, एफ ए क्यू स्कीमा हो गया, रिव्यू का स्कीमा हो गया, इवन टेबल ऑफ कंटेंट का ऑप्शन भी आपको इसके अंदर मिल जाता है। तो बहुत ही ज़बरदस्त प्लगइन है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे इतनी देर से मैं इस प्लगइन के काफ़ी सारे फीचर्स आप लोगों के सामने शेयर करता जा रहा हूँ, बता रहा हूँ कि इसमें ये अच्छा है, उसमें वो अच्छा है। मगर आपको एक चीज़ मैं क्लियर कर दूँ, कोई पेड प्रमोशन नहीं है ये। मुझे ये प्लगइन रियल में अच्छा लगा, इसलिए मैं इसके ऊपर वीडियो बना रहा हूँ और आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। पहले मैं आपको एक डेमो website भी दिखा देता हूँ, जिसको देख के आपको आइडिया लग जाएगा कि ये जो प्लगइन मैं बता रहा हूँ इसमें क्या-क्या चीज़ें हैं और इसमें हम किस तरह की website बना सकते हैं और उससे भी अच्छी चीज़ें हम बना सकते हैं। अभी आपको इस वीडियो में आगे जाके पता चलने वाला है। तो चलते हैं, सबसे पहले मैं आपको डेमो website यहाँ पे दिखाता हूँ। तो ये डेमो website की अगर हम बात करें तो ये रही मेरी वो डेमो website. मैं इसको फटाफट से एक बार रिफ्रेश कर लेता हूँ और इतनी लाइट वेट है ये फटाफट से रीलोड भी हो जाएगी। एंड website दिखाने से पहले मैं यहाँ पे आपको दो परफॉर्मेंस भी दिखाता हूँ जो मैंने कंपेयर करके रखा हुआ है आप लोगों के लिए। यहाँ पे जो मैंने बना रखी है साइट, ये उसका यूआरएल है एंड उसका जो स्कोर आया था ए स्कोर आया था। एंड सेम ही डिज़ाइन एलिमेंटर Page Builder के ऊपर भी बना हुआ है और उसका स्कोर बी आया था। तो ये एलिमेंटर के ऊपर बना हुआ है, सेम डिज़ाइन, सारी चीज़ें सेम, एंड वही डिज़ाइन आपका Page Builder जो कि मैंने बताया आपको उसकी हेल्प से बना है, जो कि Gutenberg Page Builder है, मतलब गटनबर्ग का ही अपने आप जो वर्डप्रेस का बाय डिफ़ॉल्ट गटनबर्ग है उसके ऊपर बना है। तो दोनों में डिफरेंस है, यहाँ पे इसको ए स्कोर मिला है और एलिमेंटर का बना हुआ पेज का बी स्कोर मिला है। सीधा सीधा एक फ़र्क तो यही आ गया यहाँ पे। अब हम डिज़ाइन की तरफ चलते हैं, अपनी डेमो website को देखते हैं, उसमें क्या क्या चीज़ें हैं, कैसे हमने की हैं, सब कुछ वन बाय वन यहाँ पे देखते हैं। तो अब यहाँ पे आप देख रहे हैं एक ट्रांसपेरेंट हमारा ट्रांसपेरेंट हेडर है जिसमें कि लोगो है, नेविगेशन कुछ इस तरीके से आते हैं, एक बटन भी दिया हुआ साइड में, कुछ यहाँ पे हमने हीरो सेक्शन के ऊपर टेक्स्ट रखे हुए हैं, हेडिंग है, सब हेडिंग है, बटन है और बैकग्राउंड में एक इमेज है जिसमें कि आपको साफ दिखाई दे रहा होगा। एंड उसके नीचे यहाँ पे आपको एक डिज़ाइन दिखाई दे रहा होगा, कुछ इस तरीके की लाइनें ऊपर नीचे ऊपर इस तरीके हमने एक सेक्शन को क्रिएट किया है। कोई Page Builder हमने यूज़ नहीं किया, फिर मैं आपको बता रहा हूँ, और सिर्फ एक Plugin और सिर्फ एक थीम को यूज़ करके ही पूरी साइट ये बनी है। How can we help you, इस तरह का एक सेक्शन यहाँ पे क्रिएट किया है जिसमें कि जो भी इनकी सर्विसेज हैं वो इन्होंने दिखाई, चाहे वो डिज़ाइनिंग हो, डेवलपमेंट हो, मार्केटिंग हो, सोशल मीडिया हो, ई कॉमर्स हो, या फिर इनका जो भी हेल्प एंड सपोर्ट का सिस्टम रहेगा। तो यहाँ पे होवर पे इस तरह से शेडो आती है और जो आइकन है उसका कलर चेंज होता है। एंड उसके बाद यहाँ पे पोर्टफोलियो का सेक्शन है जो कि सिंपल कुछ इस तरीके से था, बट मैंने यहाँ पे इसमें कुछ चेंजेस करके कुछ जूम इन टाइप का इफेक्ट डालना हो, कुछ कलर ओवरले करना हो, वो सब हम ऐड कर सकते हैं यहाँ पे। एंड उसके नीचे यहाँ पे कस्टमर का सेक्शन है जिसमें हम लोगो दिखा सकते हैं, इसको स्लाइड भी करके हम दिखा सकते हैं, बिल्कुल सेम इस तरीके से जैसे यहाँ पे नीचे आपको टेस्टिमोनियल टाइप का स्लाइडर दिख रहा है। एंड उसके नीचे यहाँ पे मीट आवर लीडरशिप और उसके बारे में, और नीचे सिंपल इस तरीके का फुटर, फुटर भी बहुत अच्छा लग रहा है आप लोगों के सामने है। एंड अब बात करें यहाँ पे इसके अबाउट अस पेज की, तो अबाउट अस पेज पे भी फटाफट से चल लेते हैं, उसको भी एक बार फटाफट से हम देख लेते हैं। कुछ इस तरीके का इसका अबाउट अस पेज है जो कि ट्रांसपेरेंट हेडर से चलेगा पूरी website के अंदर। एंड यहाँ पे इस तरीके से बहुत ही ब्यूटीफुल डिज़ाइन बना हुआ है, who we are, who are we, our mission, what we do and our six D process, discover, define, design, इस तरीके का ऑप्शन देख रहे हैं आप, वन के ऊपर ये डिस्कवर लिखा हुआ है। एंड वाई चूज अस, ये कुछ इस तरीके से एफ ए क्यू टाइप का हमने ये सेक्शन यूज़ करके ये सेक्शन क्रिएट किया है। एंड उसके नीचे यहाँ पे कुछ नंबर्स हैं जिनको कि हम एनिमेट जो नंबर टाइप का ऑप्शन होता है ना एलिमेंटर के अंदर, सेम वही इसको हम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, मगर इन्होंने बाय डिफ़ॉल्ट सिंपल सा रखा है, कुछ एक्स्ट्रा नहीं रखा हुआ है यहाँ पे। एंड उसके नीचे यहाँ पे आता है सर्विसेज का ऑप्शन, जैसे कि हमारे होम पेज में हमने सर्विसेज रखी हैं वैसे ही यहाँ पे भी सर्विसेज आपको दिखेंगी कुछ इस तरीके से। एंड रहा हमारा कॉन्टैक्टस का पेज, बहुत ही सिंपल सा, ये पूरी website सिर्फ हम पाँच मिनट में बना सकते हैं। और उसके बाद अपने कंटेंट को चेंज करना हो तो आपके कंटेंट के ऊपर आपका कंटेंट कितना है, कितना लेंथी है, उस कंटेंट की डाटा एंट्री का ही टाइम लगेगा। आपकी website आप, मैं कहता हूँ कि एक घंटे के अंदर आप अपनी website पूरी आराम से रेडी कर सकते हैं, बहुत ही स्मूथ प्रोसेस है। कॉन्टैक्टस का पेज है, यहाँ पे फॉर्म है, ये भी बाय डिफ़ॉल्ट गटनबर्ग का फॉर्म का ऑप्शन है, कोई एक्स्ट्रा फॉर्म के लिए Plugin हमने यूज़ नहीं किया।
मैप भी डला हुआ है, एड्रेस भी डला हुआ है और सेम इस तरीके। तो ये तो थी डेमो website जो कि मैंने उस ऑप्शन से बनाई है, बहुत ही ईजी टू यूज़ इनका टेम्पलेट था, उसको यूज़ करके मैंने बनाई है। अब हम बात करते हैं, ये तो थी डेमो website, उसकी स्पीड, परफॉर्मेंस सब कुछ हमने देख ली, उसमें क्या क्या चीज़ें हैं सब कुछ बता दिया। अब उस Plugin का नाम क्या है फटाफट से वो भी एक बार देख लेते हैं। तो यहाँ पे Spectra Plugin है जिसकी हेल्प से हम सब कुछ कर सकते हैं। आपको सिंपल डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आपको उस लिंक पे क्लिक करना है। मैं भी फटाफट से खोल लेता हूँ और आप लोगों को फटाफट से यहाँ पे दिखाता हूँ। तो यहाँ पे मैंने उस लिंक पे क्लिक कर लिया है। अब हम फटाफट से इनकी साइट के ऊपर रिडायरेक्ट हो जाएंगे। तो ये इनकी साइट है, create your dream website with a visual website builder. And यहाँ पे लिखा हुआ है Spectra is hundred percent beginner friendly and enhance the default WordPress block editor, जिसमें कि सुपर फास्ट एंड स्टेबल है, सिक्योर है, इंटीग्रेटेड है, नेटिव नेटिव WordPress इंटरफेस के साथ यहाँ आपको मिलती है। एंड सिंपल से यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन है, बहुत सारी चीज़ें आपको मिल जाती हैं, अलग अलग तरह के बहुत कैटेगरी की इनकी टेम्पलेट्स भी बने बनाए आपको मिल जाते हैं। तो यहाँ पे नीचे आएंगे, नीचे कुछ और भी ऑप्शंस हैं। यहाँ पे लाइट वेट फास्ट एडिटर है इनका, जीरो ब्लोट, नो डिपेंडेंसी, मतलब किसी और Plugin की हमें यहाँ पे ज़रूरत ही नहीं, तो किसी भी डिपेंडेंसी नहीं है, एक ही ऑप्शन से सब कुछ हमारा काम हो जाता है। एंड फास्ट लोडिंग फॉन्ट है, फॉन्ट्स को अपने सर्वर पर अपलोड कर सकते हो, उसको सीधा फटाफट से कॉल करा सकते हो। जस्ट इन टाइम कंपाइलर का मतलब यहाँ पे ये है कि इसमें बहुत सारे ब्लॉक्स हैं, सबको हमने ऑन कर रखा है तो उसका लोड ना पड़े, तो इसमें यहाँ पे कुछ इस तरीके का ऑप्शन है। आपके पेज के अंदर चाहे आपने पचास ब्लॉक ऑन कर रखे हैं, मगर आपके पेज के अंदर अगर चार ब्लॉक ही यूज़ हो रखे हैं तो सिर्फ चार ब्लॉक ही लोड होंगे, बाकी का लोड नहीं पड़ेगा। तो ये बहुत ही अच्छे ऑप्शंस के साथ ये चीज़ें बनाई गई हैं, तो मेरे हिसाब से तो बहुत ज़बरदस्त है। जैसे कि मैं टेम्पलेट्स की बात कर रहा था, टेम्पलेट बने बनाए बहुत सारे मिल जाते हैं। प्लस यहाँ पे वायर फ्रेम्स का, जैसे मैंने बोला था, वायर फ्रेम्स आपको मिल जाते हैं। अगर क्लाइंट्स के साथ आपको wire frame wire frame share करने तो आप शेयर कर सकते हो। एंड उसके बाद अप्रूवल आता है तो उन जगह पे इमेजेस एंड कंटेंट चेंज करके अपने डिज़ाइन को फटाफट से रेडी कर सकते हो। पैटर्न्स का ऑप्शन मिल जाता है, जैसे कि मैंने बोला था कुछ बने बनाए आपको सेक्शंस मिल जाते हैं, पैटर्न मिल जाते हैं, अबाउट अस का हो गया, हीरो सेक्शन हो गया, कंटेनर हो गया, मतलब बहुत सारे ऑप्शन आपको मिल जाते हैं, कॉन्टैक्टस हो गया। इस तरीके से आप इन सब चीज़ों को यूज़ कर सकते हो। एंड उसके बाद हम बात करें यहाँ पे इसका एक सेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि बहुत अच्छा है, जिसमें कि सारे ऑप्शन हमारे को मिलते हैं, ब्लॉक्स। ब्लॉक्स के अंदर अगर आप आएंगे तो आपको सारे के सारे ब्लॉक्स मिल जाएंगे यहाँ पे, जो भी इनके ट्वेंटी एट या फिर थर्टी ब्लॉक्स हैं। अब उन ब्लॉक्स के ऊपर हम बात करेंगे, सारी चीज़ें हम जानेंगे डिटेल में, मगर पहले यहाँ पे मैं आपको ये बता देता हूँ कि आपको इस Plugin को डाउनलोड कैसे करना है। तो सबसे पहले आपको गेट स्टार्टेड के बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको अपना नाम, ईमेल आईडी डालना है, सब्सक्राइब एंड डाउनलोड के बटन पे सिंपल आपको क्लिक करना है, या फिर सीधा नीचे आप no thanks I just want to download Spectra, simple इस पर क्लिक करेंगे, आपको फाइल मिल जाएगी। उस फाइल को आपको अपने WordPress के Plugin सेक्शन में जाके अपलोड करना होता है। तो सिंपल है, यहाँ से इसको डाउनलोड कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और इसको आपको सिंपल अपलोड करना होगा, डेट्स it, और कुछ भी नहीं करना। तो सबसे पहले चलते हैं अपने WordPress के डैशबोर्ड के ऊपर।
एंड यहाँ पे आपको एक चीज़ मैं और बता देना चाहता हूँ, अगर website के बारे में आपको पता है, थोड़ा बहुत वर्डप्रेस के बारे में पता है, तो आपको चीज़ें समझ आ रही होंगी कि प्लगइन क्या होता है और उसको अपलोड कहाँ करना होता है। बट अगर आपको website के बारे में नहीं पता, प्लगइन्स के बारे में नहीं पता, किस वर्डप्रेस के बारे में नहीं पता, तो थोड़ा सा आपको पहले उसके लिए नॉलेज लेना बहुत ज़रूरी है, जो कि बहुत आसान है। बिल्कुल भी यहाँ पे कोडिंग की कोई नॉलेज नहीं लेनी होती है, सिर्फ एक सॉफ्टवेयर है जिसको आपको समझना है कि उसको हमें यूज़ कैसे करना होता है और कुछ भी नहीं है। तो यहाँ पे उसके लिए मैं आपको यहाँ पे रिकमेंड करूँगा, आप मेरे चैनल पे आओ या फिर सीधा गूगल पे, यूट्यूब, सीधा यूट्यूब पे आप सर्च कर सकते हो web technical tips WordPress tutorial, ये सब कुछ सर्च कर सकते हो। या फिर आपको सिंपली मेरे चैनल पे आना है और यहाँ पे सर्च का आपको आइकन दिख रहा है, यहाँ पे आप सिंपली wordpress tutorial करेंगे। तो सिंपली यहाँ पे wordpress tutorial करेंगे तो यहाँ पे आपको ये वाली वीडियो मिल जाएगी, WordPress tutorial for beginner to advance in Hindi, how to make a WordPress website. ये एक आपको वीडियो मिलेगी जो कि दो साल पहले मैंने बनाई थी, मगर बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, पूरी डिटेल में ऑलमोस्ट दो घंटे की ये वीडियो है, मगर वर्डप्रेस की आपको यहाँ पे पूरी नॉलेज मिल जाएगी। उसके बाद आप इस वीडियो को अच्छे से समझ पाएंगे कि मैं क्या कहना चाहता हूँ और मैं क्या क्या चीज़ें बता रहा हूँ और उसको आपको कैसे यूज़ करना है। अपने लिए website बनानी हो, अपने client के लिए website बनानी हो या किसी भी बिजनेस को ऑनलाइन आपको लाना हो, तो website बनानी बहुत ही आसान है आज के टाइम पे। बिल्कुल भी आपको यहाँ पे किसी कोडिंग की ज़रूरत नहीं है। तो ठीक है, यहाँ पे आना है आपको प्लगइन वाले सेक्शन पे जाना है। पहले आपको प्लगइन वाले सेक्शन पे भी ले जाकर दिखा दूँ कि मैंने जैसे आपको कहा था सिर्फ एक प्लगइन और एक थीम को ही हम यूज़ करने वाले हैं। तो यहाँ पे एक ही प्लगइन है Spectra, जो कि ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है। अगर आपको इंस्टॉल करना है तो उसका प्रोसेस मैं दोबारा आपको बता रहा हूँ यहाँ पे, मगर ये इंस्टॉल है इसलिए यहाँ पे आपको दिख रहा है। जब आप आओगे आपको Spectra नहीं दिखेगा, आपको उसको अपलोड करना होगा, उसके बाद आपको Spectra यहाँ पे दिखाई देगा। एंड यहाँ पे ये Bluehost plugin इसलिए दिखाई दे रहा है क्योंकि जो होस्टिंग मैं यूज़ कर रहा हूँ वो Bluehost कंपनी की है एंड ये मेरे उस होस्टिंग अकाउंट से कनेक्टेड है, इसलिए यहाँ पे Bluehost का प्लगइन दिख रहा है। बाकी इसको मैं डीएक्टिवेट भी कर दूंगा तो कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, ठीक है। इसको मैं डीएक्टिवेट करके डिलीट भी कर दूँ तो भी कोई दिक्कत नहीं होने वाली इस website के ऊपर। तो website से इसका कोई लेना देना नहीं है। हाँ, ये उससे कनेक्ट है इसलिए मैंने इसको अनेबल रखा हुआ है और कोई ऑप्शन नहीं है ये। तो यहाँ पे Spectra plugin अगर आपको इंस्टॉल करना है, सिंपली ये कोई प्लगइन आपको इंस्टॉल करना है, ऐड न्यू के बटन पर क्लिक करना होता है और यहाँ पे अपलोड प्लगइन वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होता है, चूज़ फाइल करनी है और जो प्लगइन अभी आपने डाउनलोड किया है सिंपली क्या करना है उसको आपको उसको सेलेक्ट करना है। तो मैं फटाफट से उस प्लगइन को सेलेक्ट करके आपको दिखा देता हूँ। तो डेस्कटॉप के ऊपर ये पड़ा हुआ है, सिंपली मैं इसको ओपन करूँगा, यहाँ पे आ जाएगा और मैं इसको इंस्टॉल नाउ कर दूंगा। उसके बाद ये इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। जैसे ये इंस्टॉल हो जाएगा तो एक्टिवेट करने के लिए बोलेगा, सिंपली आपको एक्टिवेट करना होगा और कुछ भी नहीं करना होगा, आपका ये प्लगइन ऐड हो जाएगा, that's it. क्योंकि मैंने यहाँ पे इंस्टॉल कर रखा है इसलिए मैं दोबारा इसको इंस्टॉल नहीं कर रहा हूँ। तो अब उसकी सेटिंग हमें कहाँ मिलेगी, आपको सिंपल सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे आपको Spectra का ऑप्शन दिख रहा है, इस Spectra पे आपको क्लिक करना है। एंड यहाँ पे आने के बाद कुछ इस तरीके की आपको स्क्रीन दिखेगी जब फर्स्ट टाइम आपका Spectra plugin इंस्टॉल होने के बाद एक्टिवेट हो जाएगा। यहाँ पे आने के बाद कुछ ब्लॉक्स एंड एक्सटेंशंस हैं, जैसे कि मैंने आपको कहा था कि बहुत सारे ब्लॉक्स हैं जिनको आप चाहो तो यहाँ से एक बारी में डीएक्टिवेट कर सकते हो और एक बारी में एक्टिवेट कर सकते हो। एंड यहाँ पे अलग अलग ऑल देंगे तो ऑल में सारा दिखेगा, कुछ कोर ब्लॉक देखेंगे तो ये है, क्रिएटिव के लिए ये है, कंटेंट से रिगार्डिंग ये है, पोस्ट के रिगार्डिंग ये है, सोशल के रिगार्डिंग ये है, फॉर्म चाहिए तो फॉर्म का ये है, एस से रिलेटेड ये है, जैसे कि मैंने कहा था F A Q, how to, review, table of content, ये सारे के सारे आपको एक ही प्लगइन के अंदर सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। और कुछ एक्सटेंशंस भी हैं इनके, जिसमें कि डिस्प्ले कंडीशन हो गया, मैसनरी गैलरी हो गया, रिस्पॉन्सिव कंडीशंस हो गए, और भी फ्यूचर में हो सकते हैं कि और भी जितने ब्लॉक्स आएंगे तो यहीं पे आपको देखने को मिलने वाले हैं। और फ्यूचर में और भी ब्लॉक्स इनके आएंगे ही आएंगे, डेफिनेटली ज़रूर आने भी चाहिए। कुछ एक आध ऑप्शन ऐसे हैं जो अगर ऐड हो जाए तो ये अपने आप में कंप्लीट प्लगइन बन जाएगा। बाकी उसके बारे में भी आगे जाके मैं वीडियो में बात करने वाला हूँ। तो यहाँ पे सारे आपको ब्लॉक्स, इनके एक्सटेंशंस दिख जाते हैं। एंड उसके बाद सेटिंग का कुछ एक ऑप्शन आता है जिसमें कि आपका एडिटर ऑप्शन होता है, जिसमें कि डिफ़ॉल्ट कंटेंट की विड्थ डिफाइन करनी होती है आपको। तो नॉर्मली यहाँ पे वन वन फोर ज़ीरो आपको मिलेगी यहाँ पे लिखी हुई, आप अपने अकॉर्डिंग उसको सेट कर सकते हो। यहाँ पे मैंने एस्ट्रा थीम यूज़ की हुई है, तो एस्ट्रा थीम की जो सेटिंग थी उसके अकॉर्डिंग बारह सौ यहाँ पे इसने अपने आप ऑटोमेटिक फेच कर लिया, क्योंकि एस्ट्रा थीम और Spectra प्लगइन दोनों ही एक ही कंपनी के प्रोडक्ट हैं, तो ये आपस में इनकी अच्छी खासी इंटीग्रेशन है। और अगर आप भी एस्ट्रा थीम और इसको यूज़ करोगे तो बहुत अच्छे स्मूथली आप काम कर पाओगे। एंड उसके बाद यहाँ पे container padding zero, container element gap twenty pixel, दो एलिमेंट्स के बीच का जो गैप है ट्वेंटी पिक्सल है। Block editor spacing zero pixel, collapse panel इसमें ऑन है, कॉपी पेस्ट स्टाइल का ऑप्शन भी इसमें हमने ऑन रखा हुआ है, जिससे कि हम अपने ब्लॉग पे काम कर रहे हैं, अपने गुटनबर्ग ब्लॉग पे काम कर रहे हैं, उसमें हमारे को किसी एक ब्लॉक का हमें स्टाइल को कॉपी करके दूसरे में अप्लाई करना है, तो ये ऑप्शन वहाँ से काम आता है, इसके लिए अच्छा होता है। एंड उसके अलावा हम जाएँ तो यहाँ पे एसेट जनरेशन, यहाँ पे अगर आपकी साइड में कुछ गड़बड़ हो जाती है, कुछ सी एस एस वगैरह जी एस वगैरह ढंग से काम नहीं करती है, तो आप इसको रीजनरेट एसेट्स करेंगे, उसके बाद प्रॉपर तरीके से काम हो जाएगा और आपको जो भी दिक्कत फेस कर रहे थे वो ठीक हो जाएगी। टेम्पलेट्स का ऑप्शन यहाँ पर आपको रखना है, एनेबल रखेंगे तो ही वो बटन दिखाई देगा जिससे हम टेम्पलेट्स को एक्सेस कर पाएंगे। एंड वर्जन कंट्रोल में क्या है, अगर आ, हो सकता है कि कोई नया वर्जन आया वो आपकी website से कंपेटेबल नहीं है या फिर कुछ दिक्कत कर रहा है, तो आप पुराने वर्जन पे दोबारा यहाँ से करके उसको रोल बैक कर सकते हो ताकि आपकी website ठीक रहे। एनेबल बीटा का मतलब यहाँ पे इसको एनेबल कर देंगे तो फ्यूचर में इनके बीटा वर्जन में जो भी अपडेट्स आएंगे उसको आप पहले से ही यूज़ कर सकते हो, पहले से ही ट्राई कर सकते हो। एंड उसके बाद यहाँ पे परफॉर्मेंस का ऑप्शन है, लो लोड गूगल फॉन्ट्स लोकली, इसको आप ऑन रखेंगे तो ये बेस्ट रहेगा आपकी website के लिए। प्री लोड लोकल फॉन्ट्स, इसको भी आप ओपन रखें, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे इसको ऑन कर देंगे तो आप जो सेलेक्ट कर देंगे फॉन्ट वही फॉन्ट यूज़ होगा आपकी website के अंदर। एंड ब्लॉक सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे कुछ फॉर्म से रिलेटेड रिकैप्चा ऑप्शन होते हैं, इनकी सीक्रेट की वगैरह आपको यहाँ पे साइट की वगैरह डालनी होती है, उसके बाद वो फॉर्म में लग जाते हैं। एंड कोई भी जैसे कि स्पैमिंग वगैरह लोग करते हैं वो कम होती है आपकी website के अंदर। एंड कमिंग सून पेज है, अगर आपकी website डेवलपमेंट मोड पर चल रही है आप इसको ऑन कर सकते हो। यूज़र के लिए वहाँ पे कमिंग सून का पेज दिखा है, मगर आप रियल वर्क में उस पर काम कर पाएंगे। तो ये कुछ इसकी बेसिक सी सेटिंग थी जो कि थी, मैंने आपको दिखानी थी, बतानी थी, बता दी है। अब हम बात करते हैं यहाँ पे इसके एक एक ब्लॉक के बारे में।
उसके बाद हम बात करेंगे जो मैंने ये डिज़ाइन बनाया है, ये मैंने डिज़ाइन कैसे बनाया है, आपको बनाना है तो आप कैसे बना सकते हैं। तो पहले यहाँ पे एक एक करके इसके ब्लॉग के बारे में हम बात कर लेते हैं, देन उसके बाद हम सारी चीज़ डिटेल में जानेंगे इस वीडियो के अंदर। तो चलते हैं यहाँ पे इनकी website के अंदर। तो चलते हैं यहाँ पे इनकी website के अंदर। यहाँ पे इनका ब्लॉग का सेक्शन है ये। अब इस ब्लॉग में बहुत सारे ब्लॉग्स हैं, आपको दिख जाएंगे, मगर उसमें से कुछ फेवरेट मेरे ब्लॉग हैं, वो भी मैं अभी आपको वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि उसकी वजह से ही ये प्लगइन अपने आप में एक अलग वन मैन आर्मी बन पाया है। सो यहाँ पे अब एक एक करके हम हर ब्लॉक के बारे में बात करेंगे और उसमें उसके बाद मैं बताऊंगा कि मेरा फेवरेट ब्लॉक कौन सा है जिसकी वजह से मैं इसको वन मैन आर्मी बोल सकता हूँ, जिसने कि सारे प्लगइन्स को आउट कर दिया है। एक ही प्लगइन में सब कुछ ऑप्शन मिल जाते हैं आपको। कंटेनर की बात करें तो यहाँ पे फ्लेक्स बॉक्स कंटेनर का ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है, जो कि हमें एलिमेंटर में भी मिलता है। कुछ टाइम पहले एलिमेंटर ने उसको इंट्रोड्यूस किया था, जिससे कि आप ग्रिड बेस अपने डिज़ाइन को बना सकते हो, डिज़ाइन की अलाइनमेंट पिक्सल बाय पिक्सल आप सेट कर सकते हो, उसकी पोजीशनिंग को आप सेट कर सकते हो बहुत अच्छे से, उसके जितने भी आपके एलिमेंट्स होते हैं उनकी पोजीशनिंग बहुत अच्छे से सेट कर सकते हो। तो बहुत अच्छा ऑप्शन है कंटेनर का भी। आ, एक बार मैं आपको दिखाना चाहूँ तो वो भी देख लेते हैं कंटेनर किस तरीके से काम करता है। सो फटाफट से इस पर क्लिक करके एक बार चेक कर लेते हैं कि फ्लेक्स बॉक्स कंटेनर किस लिए यूज़ होता है, उसमें हमें क्या क्या चीज़ें एक्स्ट्रा मिलती हैं। यहाँ पे देखिए फ्लेक्सिबल कंटेनर रहता है, आप उसको रिस्पॉन्सिव लेआउट करने के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। अगर आप रिस्पॉन्सिव लेआउट बनाना चाहते हैं तो कंटेनर फ्लेक्स बॉक्स रहेगा तो बहुत अच्छा रहेगा। ऑप्टिमाइज कोड रहता है इसका, एक्स्ट्रा चीज़ें नहीं पड़ती हैं। इसमें क्या क्या चीज़ें होती हैं, डायरेक्शन हम अपने लेफ्ट साइड से रख सकते हैं, राइट साइड से रख सकते हैं, वर्टिकल कर सकते हैं, है ना। और इसमें हम अलाइनमेंट जो करनी होती है अलाइनमेंट बहुत अच्छे से कर सकते हैं, जस्टिफाई कंटेंट बहुत अच्छे से कर सकते हैं, रैप वगैरह का ऑप्शन आपको इसके अंदर मिल जाता है। तो इसमें जब जब काम करेंगे तब डिटेल में हमें समझ आएगा। बाकी इसके ऊपर मैं एक प्रॉपर डेडिकेटेड वीडियो भी बनाऊंगा फ्यूचर में, जिसमें कि डिटेल में बताऊंगा कंटेनर फ्लेक्स बॉक्स कंटेनर का क्या बेनिफिट होता है एंड डिजाइनिंग में किस तरीके से आपके लिए बहुत हेल्पफुल हो सकता है। उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन आता है काउंटर का, जो कि आपको एलिमेंटर के अंदर भी मिलता है। काउंटर कुछ इस तरीके से आप दिखा सकते हैं, जैसे कि इस तरीके के काउंटर हो गए, या फिर इस तरीके से हम काउंटर को सेक्शन को दिखा सकते हो, है ना। इस तरीके से आप काउंटर वाले सेक्शंस को ऐड कर सकते हो अपनी डिज़ाइन के अंदर, जो कि देखने में बहुत अच्छा लगता है। उसके बाद यहाँ पे मॉडल का ऑप्शन मिलता है। मॉडल पे क्लिक करके एक बार दिखाता हूँ कि मॉडल क्या चीज़ होती है। तो यहाँ पे आने के बाद जैसे कि इस पर क्लिक करते हैं सब्सक्राइब टू न्यूज़ लेटर, इस तरीके के जो मॉडल बन जाते हैं जिसमें कि आप यूज़र से कुछ सब्सक्रिप्शन वगैरह करवाना चाहते हो, उनकी ईमेल आईडी लेना चाहते हो, बाद में उनको कुछ ऑफर सेंड करना चाहते हो, इस तरीके के जो मॉडल बॉक्स बनते हैं, जो पॉपअप बनते हैं, उसको हम कहते हैं। जैसे इस पर क्लिक किया, इस तरीके के कुछ ऑप्शन कूपन वगैरह किसी के साथ शेयर करना चाहते हो तो आप इसकी हेल्प से वो सब चीज़ें कर सकते हो। बहुत अच्छी चीज़ है आपके यूज़र के एंगेजमेंट के लिए। स्लाइडर ब्लॉक बहुत ही ज़बरदस्त ब्लॉक है, जो कि मुझे पर्सनली बहुत अच्छा लगा है। स्लाइडर का आपको ऑप्शन मिल जाता है, अलग से कोई प्लगइन आपको डालने की ज़रूरत नहीं है। इस तरीके के स्लाइडर आप बना सकते हो अपनी website के अंदर इसको यूज़ करके।
बहुत अच्छी चीज़ है ये, नहीं तो इसके लिए आपको प्लगइन वगैरह यूज़ करने पड़ते थे जो कि बहुत ज़्यादा लोड डालते थे और उस पर एक्स्ट्रा काम भी करना पड़ता था। तो इस तरीके के ऑप्शन आप बना सकते हो इस ब्लॉक को यूज़ करके, एक्टिवेट करके। इसके बाद बारी आती है यहाँ पे इमेज गैलरी की। सो इमेज गैलरी में आने के बाद कुछ इस तरीके का ऑप्शन आप क्रिएट कर सकते हो। इस तरीके से इमेज गैलरी वगैरह आपको कुछ क्रिएट करनी हो तो ये भी आप क्रिएट कर सकते हो, या फिर कुछ स्क्रॉल टाइप की इमेज वगैरह यूज़ करनी है, इस तरह के ऑप्शन भी आप यूज़ कर सकते हो। इमेजेस पर यहाँ पे लोड हो ही नहीं, इसलिए दिखाई नहीं दे रहा सही से। या फिर आप इस तरीके से मैसनरी गैलरी जैसे होती है, अलग अलग साइज़ की इमेजेस वगैरह होती हैं, इस तरह के ऑप्शन आप यूज़ करना चाहो तो इस तरह की ऑप्शन भी इससे यूज़ कर सकते हो। बहुत अच्छी चीज़ है ये। एंड इसके बाद यहाँ पे आता है टैब्स का ऑप्शन, ये भी अपने आप में एक अच्छा ऑप्शन है। अगर आपको अपनी website के अंदर कुछ टैब्स दिखाने हैं, कुछ इस तरीके के टैब दिखाने हैं, वर्टिकल दिखाने हैं, हॉरिजॉन्टल दिखाने हैं, या फिर इस तरीके से कुछ फॉर्म दिखाने हैं, तो आप इस तरीके से आप यूज़ कर सकते हो इस टैब को। और बहुत अच्छा ऑप्शन है ये आपकी website के अंदर अलग अलग बहुत सारे ऑप्शंस को एक ही जगह पे दिखाने के लिए। तो इस तरीके से आप टैब वगैरह भी बना सकते हो इसकी हेल्प से। एंड इसके अलावा यहाँ पे फॉर्म का ऑप्शन है, आपको कोई प्लगइन डालने की ज़रूरत नहीं है, इनका बनाया बनाया बाय डिफ़ॉल्ट एक फॉर्म है, ऑप्शन है। इस फॉर्म को सीधा आपको ड्रैग करना है और इस तरह का फॉर्म आप बहुत आसानी से क्रिएट कर सकते हैं, जैसे कि आपके सामने है। इस तरीके के फॉर्म आराम से आप यूज़ कर सकते हैं, बना सकते हैं। और सीधे सारे के सारे आप अपने इनबॉक्स में कॉल करा सकते हैं जितने भी क्वेरी आएगी। प्लस यहाँ पे रीकैप्चा वगैरह का भी ऑप्शन आप रख सकते हो ताकि कोई फालतू की स्पैमिंग वगैरह ना कर सके। तो ये फॉर्म वाला ऑप्शन भी काफ़ी अच्छा फॉर्म है, ऑप्शन है। आइकन लिस्ट का ऑप्शन मिल जाता है जिसके अंदर कि आप इस तरीके से आइकन लिस्ट वगैरह क्रिएट कर सकते हो। इस तरीके से आप ऑप्शन क्रिएट कर सकते हो, इस तरीके से कर सकते हो, इस तरीके से डिस्प्ले कर सकते हो आइकन लिस्ट, मतलब आइकन के साथ एक लिस्ट को क्रिएट करना। उसके बाद और ये आती है यहाँ पे प्राइस लिस्ट की। प्राइस लिस्ट क्रिएट करना हो तो वो कैसे कर सकते हैं वो भी फटाफट से हम देख लेते हैं कि अगर हमें प्राइस लिस्ट का ऑप्शन कुछ रखना है तो इस तरीके से प्राइस लिस्ट भी हम यूज़ कर सकते हैं और इसको क्रिएट करके अपने website के अंदर आराम से बना सकते हैं, जो कि आपकी कुछ आपकी कुछ ऐसी इस website है जिसमें कि आप प्राइस वगैरह मेंशन करना चाहें तो आपके लिए बहुत हेल्पफुल हो सकता है। उसके बाद ये ऑप्शन आता है शेयर का, जिसके लिए कि आपको स्पेशली प्लगइन्स को यूज़ करना पड़ता है, अलग अलग प्लगइन्स को यूज़ करते हैं। सो यहाँ पर सोशल शेयर का क्या काम होता है, जैसे इस तरीके के कुछ आइकन दिखनी है, फिर इस तरीके के आपको कुछ आइकन दिखते हैं आपके पोस्ट के नीचे, ब्लॉग पोस्ट के नीचे आप शेयरिंग का ऑप्शन रखते हैं कि आपके ब्लॉग पोस्ट को लोग शेयर करें, तो ये ऑप्शन आप इस ब्लॉग को यूज़ करके अपने पोस्ट के अंदर इनेबल कर सकते हैं। उसके बाद बारी आती है यहाँ पे पोस्ट ग्रिड की, जो कि बहुत अच्छा ऑप्शन है, काफ़ी अच्छा ब्लॉक है। अगर आप पोस्ट वगैरह यूज़ करते हैं उसमें कुछ इस तरीके की ग्रिड वगैरह को यूज़ करना चाहते हैं पोस्ट की, कुछ इस तरीके की कर्सर वगैरह उसमें ऐड करना चाहते हैं, तो इसको यूज़ करके आप बहुत आसानी से इस तरीके के ऑप्शन को अपनी website के अंदर ऐड कर सकते हैं। एंड उसके बाद बारी आती है हमें पोस्ट कैरोसेल की। तो यहाँ पे इस तरीके का कुछ ऑप्शन रखना है आपको स्लाइडर टाइप का, तो आप इस प्लगइन को यूज़ करके अपनी website के अंदर ये सब ऑप्शन अनेबल कर सकते हैं। उसके बाद आ जाती है पोस्ट टाइमलाइन की। अपने पोस्ट को एक टाइमलाइन फॉर्म में अगर आपको दिखाना है कुछ इस तरीके से, तो आप इस ब्लॉक को यूज़ कर सकते हैं। इस तरीके के डिज़ाइन को अपने पोस्ट के अंदर, अपने पेज के अंदर, अपनी website के अंदर शो कर सकते हैं। देखो कि देखने में बहुत अच्छा लगता है।
है ना। आप देख रहे हैं जो कि इस तरीके के सेम डिज़ाइन आप बना सकते हो इस ब्लॉक को यूज़ करके। उसके बाद आती है सिंपल इमेज की है, इसमें आप इमेज कॉल करा सकते हो, इमेज के अंदर होवर हो गया, इमेज के अंदर ओवरले हो गया, वो सारे ऑप्शन आप यूज़ कर सकते हो। तो इसका कुछ खास इतना वो नहीं है। टेबल ऑफ कंटेंट, इसको देख लेते हैं। टेबल ऑफ कंटेंट इस तरह का अगर अपनी website के अंदर आप यूज़ करना चाहते हो, अपने ब्लॉग पोस्ट के अंदर यूज़ करना चाहते हो, तो आपको कोई Plugin डालने की जरूरत नहीं है। सिंपल इसको आपको एनेबल करना है और इसको अपनी ब्लॉग पोस्ट के अंदर आप यूज़ करना चाहो तो कर सकते हो बहुत ही आसानी से। उसके बाद बारी आती है यहाँ पे आपकी स्टार रेटिंग की। ये भी एक नॉर्मल सा ऑप्शन है जो कि बाकी जगह में देखने को मिल जाता है। इस तरीके का ऑप्शन आपको इनेबल करना हो तो आप आराम से इनेबल कर सकते हो। एंड उसके बाद बारी आती है यहाँ पे कॉल टू एक्शंस की। कॉल टू एक्शन के बहुत सारे आपको ऑप्शन मिल जाते हैं यहाँ पे, आपको दिखा देता हूँ। इस तरीके के कॉल टू एक्शन रख सकते हो, इस तरीके के कॉल टू एक्शन रख सकते हो, मतलब आपके ऊपर है किस तरीके के आपको बनाने हैं। एंड उसके बाद बारी आती है ब्लॉक कोड की, इसको भी देख सकते हैं, ये भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। इस तरीके से आप ज़बरदस्त डिज़ाइन में इन चीज़ों को शो कर सकते हो अपनी ब्लॉग पोस्ट के अंदर, अपने पेज के अंदर, जो कि देखने में बहुत अच्छा लगता है। उसके बाद आ रही है हाउ टू, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि कुछ स्कीमास के साथ ये आता है। सो हाउ टू स्कीमा आपकी website के लिए बहुत इंपॉर्टेंट स्कीमा है। तो जैसे कि आप देख रहे हैं गूगल रिजल्ट्स में इस तरीके से शो होता है result, how to make a cake, step one choose a recipe, step two, है ना। इस तरीके से आप यूज़ करेंगे तो गूगल रिजल्ट्स में उसमें जो ऑप्शन होते हैं वो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकते हैं और आपकी website के अंदर अच्छा ट्रैफिक ला सकते हो आप। उसके बाद सेम एफ ए क्यू का हो गया। देन उसके बाद ये आती है बारी एफ ए क्यू ब्लॉक की, जो कि अपने आप में बहुत ही अच्छा स्कीमा है और इसमें बहुत सारे आप मतलब इस तरह की गूगल में बहुत सारे आपको सर्च रिजल्ट्स मिल जाते हैं, जिससे आपकी website के अंदर बहुत अच्छा ट्रैफिक आता है। जैसे कि आप देख रहे हैं इस तरीके के फॉर्मेट में, इस फॉर्मेट में आपके ऑप्शन सर्च रिजल्ट्स में दिख सकते हैं। तो आप इस तरीके से इसको यूज़ कर सकते हैं, चाहे ग्रिड लेआउट में चाहे फिर अकॉर्डिंग फॉर्मेट में, ठीक है। इस तरीके से इसको भी आप यूज़ कर सकते हैं। एंड इसके बाद बारी आती है यहाँ पे आपकी टेस्टिमोनियल सेक्शन की। टेस्टिमोनियल में भी आपको स्लाइडर का ऑप्शन मिल जाता है। टेस्टिमोनियल वाला ब्लॉक ओपन हो नहीं रहा है। बाकी जैसे कि मैंने अभी आपको दिखाया था अपने उसमें डेमो website में, तो सेम वही चीज़ है ये, उस तरह का ऑप्शन आप ऐड कर सकते हो टेस्टिमोनियल टाइप का। उसके बाद बारी आती है यहाँ पे गूगल मैप्स की। जैसे नॉर्मल गूगल मैप्स को हम कॉल कराना चाहें, उसकी कस्टम हाइट डिफाइन कर सकते हो, उसका जूम लेवल आप यहाँ पे डिफाइन कर सकते हो। इस तरीके से आप ये ऑप्शन काम कर सकता है। एंड उसके बाद इनलाइन नोटिस का ये ऑप्शन होता है, जिसमें कि आप कुछ इस तरीके से अटेंशन ग्रैब करने के लिए अटेंशन मैसेज डाल सकते हो, जिसमें कुछ इस तरीके के ऑप्शन आप सेट कर सकते हो, वार्निंग मैसेज आप डाल सकते हो, है ना। इंपॉर्टेंट मैसेज कुछ आपको शो करने हैं वो आप ऐड कर सकते हो। कुछ इस तरीके का ऑप्शन होता है जिसमें typography, colour and text padding के साथ भी यूज़ कर प्ले कर सकते हो आप। तो उसके बाद बारी आती है यहाँ पे रिव्यू की। एंड रिव्यू अपने आप में अच्छा स्कीमा है जिसमें काफ़ी ट्रैफिक आता है आपकी website के अंदर।
जो कि कुछ इस तरीके से दिखता है सर्च रिजल्ट्स में, है ना, कुछ इस तरीके से। तो ये भी बहुत अच्छा इनबिल्ट स्कीमा है। एंड उसके बाद आती है टेक्सनॉमी लिस्ट। इस तरीके से आप अपने कैटेगरी को शो करना चाहो कर सकते हो, उस पर क्लिक करके पर्टिकुलर उससे रिलेटेड ही आपके सारे ब्लॉग पोस्ट दिखते हैं, उससे रिलेटेड ही आपकी सारी चीज़ें शो होती हैं। चाहे आप लिस्ट फॉर्मेट में दिखाना चाहो, ग्रिड फॉर्मेट में दिखाना चाहो, टोटली आपके ऊपर है। आप दोनों ही ऑप्शन को यूज़ करके बहुत आसानी से बना सकते हो। बहुत अच्छी चीज़ है ये भी। देन उसके बाद आता है marketing button. Different different type के unique and beautiful buttons create करने हो तो इस तरीके से ग्रैब दिस क्रेजी ऑफर, इस तरीके के बटन हो गए, एनरोलमेंट टाइप का हो गया, अवेल ऑफर टाइप का हो गया, डाउनलोड पीडीएफ टाइप का हो गया, इस तरीके से बटन आप बना सकते हो जो कि अट्रैक्शन काफ़ी अट्रैक्टिव होते हैं और काफ़ी लोग इस पर जल्दी अट्रैक्ट होकर एक्शन लेते हैं। कॉल टू एक्शन जो कि बहुत अच्छे कॉल टू एक्शन हैं, है ना। इस तरीके से चीज़ें, इस तरीके के बटन वगैरह आप बना सकते हो इस ब्लॉक को यूज़ करके। देन उसके बाद आ जाती है यहाँ पे कंटेंट टाइमलाइन की। कंटेंट टाइमलाइन किस तरीके से होता है वो भी फटाफट से हम देख लेते हैं। कुछ इस तरीके के आपने रखना लेफ्ट साइड में, मिडल में, फ़ोन में, इस तरीके से कंटेंट टाइप के आप आ, कुछ टाइमलाइन शो करना चाहते हो तो शो कर सकते हो इस ब्लॉक को ऑन करके। एंड उसके बाद आ जाती है टीम का ऑप्शन आपको है, टीम वगैरह को आपको शो करना हो तो टीम का एक ब्लॉक है प्रॉपर, जिसमें कि नाम हो गया, फ़ोटो हो गई, उसकी डेजिग्नेशन हो गई, उसके बारे में हो गया, उसके सोशल प्रोफाइल्स हो गए, इस तरीके के ऑप्शंस को आप दिखा सकते हो। देन उसके बाद आ जाती है लॉटी एनिमेशन की। कोई एनिमेशन आप रखना चाहते हो अपनी website के अंदर जिससे कि एंगेजमेंट बहुत ज़्यादा बढ़ता है, आजकल इस तरह के एनिमेशन वगैरह का यूज़ करना हो तो कर सकते हो, जो कि आपको एलिमेंटर में भी मिलता है मगर वो फ्री में वाले ऑप्शन में शायद नहीं मिलता। तो यहाँ पे फ्री वाले ऑप्शन में भी सारी चीज़ आपको मिल जाती हैं, उसको यूज़ कर सकते हो, उसको लूप, उसका रिवर्स, उसमें बहुत सारी उसकी पोजिशनिंग ऑन क्लिक, है ना, कंट्रोल्स भी होते हैं बहुत सारे। तो इस तरीके से यूज़ करना चाहो तो यूज़ कर सकते हो इसको भी, लॉटी एनिमेशन को भी। देन उसके बाद बटन है, नॉर्मल बटन जैसे होते हैं, इस तरीके के बटन को आप बना सकते हो, इस तरीके के बटन को आप बना सकते हो, इस तरीके के बटन को आप बना सकते हो। देन उसके बाद बारी आती है यहाँ पे इन्फो बॉक्स की, उसको फटाफट से एक बार देख लेते हैं। इन्फो बॉक्स में कुछ इस तरीके का आपको ऑप्शन मिलता है, आपका आइकन हो गया, टाइटल हो गया, उसका डिवाइडर हो गया, टेक्स्ट डिस्क्रिप्शन हो गया ना, कुछ इस तरीके से दिखा सकते हो, या फिर इस तरीके से आप दिखाना चाहो, या फिर आप इस तरीके से इमेजेस के साथ दिखाना चाहो, इस तरीके से इन्फो बॉक्स के साथ भी प्ले कर सकते हो। एंड रिस्पॉन्सिव कंडीशन क्या है ये भी फटाफट से एक बार देख लेते हैं। अभी यहाँ पे दिखाई दे रहा है वी आर कमिंग सून, मगर आप डिज़ाइन में जब जाओगे डिज़ाइन में सारी चीज़ें दिखती हैं, वहाँ पे आपको समझाऊंगा इससे क्या होता है। एंड उसके बाद आती है मैसनरी गैलरी। एक तो नॉर्मल गैलरी का ऑप्शन होता है, एक होता है मैसनरी गैलरी का, वो भी फटाफट से आप देख लेते हैं कि वो क्या चीज़ होती है। कुछ इस तरीके से इमेजेस होती हैं अलग अलग साइज़ की, उनको एक फॉर्म में ले आता है, अलग साइज़ की, छोटी बड़े साइज़ की इमेजेस को एक साइड करके दिखा देता है, जो कि देखने में बहुत ही अच्छा लगता है। उसके बाद बारी आती है यहाँ पे डिस्प्ले कंडीशन की। डिस्प्ले कंडीशन में क्या होता है कि आप यहाँ पे सेट कर सकते हो कि आपका जो वो सेक्शन है वो किसको दिखेगा या फिर किसको नहीं दिखेगा, चाहे वो कोई लॉग्ड इन यूज़र हो, लॉग्ड आउट यूज़र हो, कोई एडमिनिस्ट, उसका रोल क्या है, वो एडमिनिस्ट्रेटर है, एडिटर है, सब्सक्राइबर है, कंट्रीब्यूटर है, है ना। वो अलग अलग रोल के हिसाब से भी आप शो कर सकते हो किसको दिखाना है किसको दिखाना है। इवन आप ब्राउज़र पे भी कंट्रोल कर सकते हो एंड ऑपरेटिंग सिस्टम पे भी कंट्रोल कर सकते हो कि किस पे दिखाना है और किस पे नहीं दिखाना, जो कि काफ़ी अमेजिंग चीज़ है इसकी। तो यहाँ पे ये कुछ इसके ब्लॉक्स थे जो कि बहुत अच्छे अच्छे ब्लॉक्स के ऑप्शन थे, मैंने आपको दिखाया।
अब यहाँ पे मैं कुछ बात करता हूँ कि इसमें अलग क्या ब्लॉक हैं जो कि बाकियों से इसको अलग करता है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो इसमें जो फ्लैक्स बॉक्स कंटेनर का ऑप्शन मिलता है। सेकंड यहाँ पे आपको स्लाइडर ब्लॉक मिलता है जिसके लिए आपको अलग से प्लगइन यूज़ करना पड़ता है। शेयर ब्लॉक का ऑप्शन मिलता है जिसमें प्लगइन आपको यूज़ करना पड़ता है। Post grid and carousel block का भी ऑप्शन मिलता है जिसके लिए आपको अलग से प्लगइन को यूज़ करना पड़ता है। पोस्ट के अंदर हो गया या कंटेंट के अंदर हो गया, टाइमलाइन का जो ऑप्शन मिलता है उसके लिए आपको अलग अलग तरह के प्लगइन्स को यूज़ करना पड़ता है। टेबल ऑफ कंटेंट के लिए आपको प्लगइन का यूज़ करना पड़ता है, मगर आपको इन सब चीज़ों की जरूरत कोई ज़रूरत नहीं पड़ रही। How to and F A Q block का ऑप्शन आपको मिलता है। टेस्टिमोनियल स्लाइडर का आपको ऑप्शन मिलता है जिसके लिए प्लगइन का यूज़ करना पड़ता है। मार्केटिंग बटन हो गया, लॉटी एनिमेशन हो गया, डिस्प्ले एंड रिस्पॉन्सिव कंडीशन। तो ये सारी चीज़ें जो हैं कुल मिला के मुझे इस प्लगइन के ऊपर मतलब फोर्स करती हैं कि मेरे को अच्छा लगा, जिसके लिए मैं रिकमेंड कर रहा हूँ। अब बात करते हैं यहाँ पे जो मैंने आपको डेमो website दिखाई है ये वाली, इस तरह की website बनानी हो या फिर इससे रिलेटेड और भी कोई बनानी हो तो आप कैसे बना सकते हो। तो सबसे पहले चलते हैं अपने पेजेस में, ऐड न्यू बटन पे हम क्लिक करते हैं और अपने पेज का यहाँ पे नाम रख देते हैं डिज़ाइन के नाम से। तो यहाँ पे मैंने इसका पेज का नाम रख दिया डिज़ाइन और इसके यहाँ पे आई बटन है, इसमें मैं क्लिक करता हूँ ताकि ये मेरा टाइटल दिखाई ना दे मेरे डिज़ाइन पेज के अंदर। एंड उसके बाद यहाँ पे सिंपली इसको मैं पब्लिश कर देता हूँ। देन अब यहाँ पे टेम्पलेट किस पे, टेम्पलेट किट्स के ऊपर मैं क्लिक करूँगा सिंपल। अभी जो मैंने डिज़ाइन बनाया उस डिज़ाइन का नाम है डिज़ाइन एजेंसी। अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ तो एजेंसी सर्च करता हूँ सिंपल यहाँ पे, और यहाँ पे आई थिंक मार्केटिंग एजेंसी के नाम से था शायद वो, ये रहा डिजिटल एजेंसी के नाम से था। ये रहा इसका होम पेज। अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ तो यही होम पेज आपको दिखाई दे रहा है। अगर मुझे इसको कॉल कराना है और इस तरह की website बनानी है जो कि मैंने आपको दिखाया था, सिर्फ पाँच मिनट में आप बना सकते हो। सिंपल मुझे क्या करना है, इंपोर्ट होम टेम्पलेट, बस मुझे इस बटन पे क्लिक करना है। इस डिज़ाइन का जितनी भी चीज़ें होंगी सारी चीज़ें मेरे पेज पे अपने आप ऑटोमेटिक इंपोर्ट हो जाएगी विद इन सेकेंड, आपके सामने है। सारी की सारी इंपोर्ट हो गई है। और मैं इसको चेक करना चाहूँ तो मैं इसको कैसे चेक कर सकता हूँ, सिंपली मैं इसको अपडेट करूँगा। अपडेट करने के बाद मैं इसको व्यू पेज करूँगा ताकि मैं अपना डिज़ाइन चेक कर लूँ सही आ रहा है या फिर नहीं आ रहा। अगर नहीं आ रहा होगा तो उसके पीछे कुछ रीज़न है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा और उसको आपके सामने सेट करके दो मिनट में दिखाऊंगा। तो ये डिज़ाइन कुछ इस तरीके से दिख रहा है जो कि ठीक नहीं दिख रहा। इसको ठीक करने के लिए कुछ नहीं करना, सिंपल मुझे क्या करना है, एस्ट्रा की सेटिंग में जाना है, क्योंकि मैंने एस्ट्रा प्लगइन यूज थीम यूज़ की हुई है और एस्ट्रा थीम की जो बाय डिफ़ॉल्ट सेटिंग होती है उसको मैं देख लेता हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे मुझे इसके फुल विड्थ करना है फर्स्ट ऑफ ऑल, तो इसको मुझे फुल विड्थ करना है। उसके बाद इसका साइड बार, मुझे साइड बार नहीं चाहिए, नो साइड बार। देन उसके बाद यहाँ पे डिसेबल एलिमेंट में मुझे कुछ नहीं करना और एडवांस सेटिंग में आना है, मुझे इसके ट्रांसपेरेंट हेडर को एनेबल करना है, दैट्स इट. बंद करूँगा, अपडेट करूँगा एंड यहाँ पे आऊँगा, अपने पेज को एक बार रिफ्रेश करूँगा मैं, आपके सामने है, कुछ नहीं किया, बस दो तीन क्लिक किए हैं, फर्स्ट इंपोर्ट किया, देन उसके बाद अपने इस थीम में जाके उसकी सेटिंग को टेस्ट किया और पूरा का पूरा प्रोजेक्ट मेरे सामने रेडी है यहाँ पे। अब मैं चाहता हूँ कि मुझे ये पसंद नहीं आ रहा, मुझे कोई और टेम्पलेट चाहिए, तो मुझे इसको हटाना है, तो मैं क्या करूँगा, तो मैं यहाँ पे जाऊँगा, सारे के सारे वाले फटाफट रिमूव कर लेता हूँ। मैं एक नया डिज़ाइन डालता हूँ, नए डिज़ाइन को ऐड करते हैं, देन उसमें चेंजेस करके देखेंगे, उसमें कुछ और करना हो तो करके देखेंगे सारी चीज़ें कैसे वर्कआउट करती हैं। रिमूव कर दिया मैंने सारे के सारे। अब मैं जाऊँगा दोबारा से टेम्पलेट्स के अंदर। अब मैं यहाँ पे कोई और डिज़ाइन डालना चाहूँ तो कोई और डिज़ाइन डालते हैं यहाँ पे फटाफट से। सो यहाँ पे मैं ये वाला एक डिज़ाइन डाल लेता हूँ, इस पर क्लिक करता हूँ रियल स्टेट वाले पे, एंड जो इसका होम पेज है उस होम पेज को मैं यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ, और जो होम पेज है यहाँ पे, ये वाला होम पेज है, इसको मैं सिंपल यहाँ पे इंपोर्ट करता हूँ। मतलब मैं यहाँ पे कोई भी डिज़ाइन, यहाँ पे बहुत सारी कैटेगरी के अलग-अलग बहुत सारे डिज़ाइन मिलते हैं, किसी को भी आप इंपोर्ट कर सकते हो। उसके अंदर कुछ भी चेंजेस करना हो, कंटेंट में, इमेजेस में, आपको किसी ब्लॉक में चेंज करना है, उसके डिज़ाइन में चेंज करना है, सब कुछ यहाँ पे बहुत ईजिली आप कर सकते हैं। सो यहाँ पे ये इस तरीके से आगे एक बार इसको अपडेट करते हैं एंड चेक करते हैं कि ये सही से दिख रहा है या फिर नहीं दिख रहा। सो यहाँ पे व्यू पेज करेंगे, open in new tab. Same वही दिक्कत इसमें भी है क्योंकि मैंने उसकी सेटिंग वगैरह सब चेंज कर दी थी। तो मुझे दोबारा से जाना है एक्स्ट्रा की सेटिंग में, इसको मुझे करना है फुल विड्थ, इसके साइड बार में जाना है, इसको करना है मुझे नो साइड बार, एंड इसके यहाँ पे एक मुझे क्लिक करना है। एंड आई थिंक ये ट्रांसपेरेंट हेडर के ऊपर नहीं है, आई थिंक शायद मुझे कंफर्म नहीं है, बट कोई नहीं, मैं एक बार चेक कर लेता हूँ। एंड इसको अपडेट करता हूँ और उसके बाद यहाँ पे आऊँगा दोबारा से एक बारी, एंड उसके बाद यहाँ पे अपडेट करने के बाद व्यू पेज की लिंक पे मैं सिंपल क्लिक करूँगा, ओपन इन न्यू टैब। यहाँ पे इस तरीके से ये दिख रहा है। एंड यहाँ पे आई थिंक एक चीज़ ये वाली है जो गड़बड़ कर रही है यहाँ पे, तो उसको मैं एक काम कर सकता हूँ, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि हमें इसको हटाना हो तो हम हटा भी सकते हैं। मैंने सिंपल क्या किया, यहाँ पे आया, जो ये मेरा फर्स्ट वाला था इस पर जाऊँगा और सीधा इसको रिमूव कर दूँगा, दैट्स इट. ये ऊपर वाला अपने आप हट जाएगा। अपडेट करूँगा, यहाँ पे आऊँगा, इसको रिफ्रेश करूँगा, सो इस तरीके से ये दिखने लग जाएगा। वो वाला मेरी नेविगेशन ऊपर आ गई, ये वाली चीज़ें आ गई। यहाँ पे फॉर्म है, फॉर्म नहीं दिखाई दे रहा क्योंकि यहाँ पे बोल रहा है कि डब्ल्यू पी फॉर्म आपने नहीं डाला है, क्योंकि मैंने डब्ल्यू पी फॉर्म प्लगइन नहीं यूज़ किया। तो यहाँ पे मुझे अपना मैनुअल फॉर्म अगर डालना हो तो वो मैं कैसे डाल सकता हूँ, सिंपली इस पर क्लिक करूँगा यहाँ पे, एंड यहाँ पे आऊँगा मैं फॉर्म, सिंपल इस पर मैं क्लिक कर दूँगा और ये वाला फॉर्म मेरे यहाँ पे आएगा। इस पर मैं सिंपल फॉर्म, यहाँ पे ये फॉर्म इस तरीके से आ जाएगा। और उसको ऊपर वाले को मैं चाहूँ यहाँ से रिमूव करना तो सिंपल मैं यहाँ पे जाऊँगा, इस पर क्लिक करूँगा और इसको यहाँ से मैं रिमूव अनसपोर्टेड, और ये वाला फॉर्म यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट इसके ऊपर आ जाएगा। अब मुझे थोड़ा इसका सेट करना पड़ेगा, क्या रखना है क्या नहीं रखना, उसके हिसाब से मुझे सेट करके इसको अपडेट करना होगा। देन मैं इसको अपने डिज़ाइन में यहाँ पे चेक कर पाऊँगा और इसको रिफ्रेश करके एक बार देख भी लेते हैं यहाँ पे किस तरीके से दिख रहा है। तो इस तरीके से ये वाला फॉर्म यहाँ पे आ गया है जैसे कि डिज़ाइन में आना चाहिए था। तो डिज़ाइन पूरा आपके सामने है, एक क्लिक पे ऊपर आ गया। अगर मुझे कुछ चेंजेस करने हैं, कोई डिज़ाइन में ऊपर नीचे करना है तो कैसे कर सकता हूँ। जैसे फुटर में मुझे कुछ करना है या फिर आ, मैं इस सेक्शन में ही कुछ करना चाहता हूँ, मैं इस कंटेनर में जाता हूँ और यहाँ पे मैं इसको बंद कर देता हूँ एंड इसकी सेटिंग पे क्लिक करता हूँ।
अब यहाँ पे स्टाइल में जाएंगे, सॉरी इस पे जाएंगे, यहाँ पे कंटेनर में आएंगे, यहाँ पे box, full width, box, container, बहुत सारी चीज़ें हैं। आपको फर्स्ट ऑफ ऑल तो एक एक करके मैं एक एक चीज़ समझाने की कोशिश करता हूँ यहाँ पे कि हमारा जो कंटेनर की विड्थ है फुल विड्थ है, तभी हमारे को फुल विड्थ में दिखाई दे रहा है। अगर मैं यहाँ से इसको बॉक्स कर दूँ और उसको अपडेट कर दूँ एंड अब रिफ्रेश करके एक बार चेक करते हैं तो ये हमें फुल विड्थ में नहीं दिखाई देगा, अब ये बॉक्स में दिखाई देगा हमारे को। इसी तरीके से अगर ये बॉक्स में आ गया, अब मैं इसकी हाइट वाइट कुछ डिफाइन करना चाहूँ, कुछ इसको एडजस्ट करना चाहूँ अपने हिसाब से, तो मैं कैसे कर सकता हूँ। जैसे कि मैं इसको फुल विड्थ कर देता हूँ, इसके अंदर का कंटेनर को फुल विड्थ ना करके बॉक्स करके और कम करना चाहूँ, जैसे कि मैं थाउजेंड कर देता हूँ, थाउजेंड करके इसको मैं अपडेट कर देता हूँ। अब मैं इसको यहाँ पे रिफ्रेश करूँगा तो क्या होगा, फुल विड्थ होगा, मगर जो कंटेंट है वो अंदर की तरफ आ जाएगा आपके सामने, फुल विड्थ बट जो कंटेंट है वो अंदर की तरफ आ गया उस सेक्शन का। तो इस तरीके से आप कंटेनर में उसकी कंटेनर की जो विड्थ है या फिर कंटेंट की विड्थ है उसको आप डिफाइन कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे फ्लेक्स प्रॉपर्टी आती है, जैसे कि आप ऑप्शंस को वर्टिकल रखना चाहते हैं, हॉरिजॉन्टल रखना चाहते हैं, रो में रखना चाहते हो, कॉलम में रखना चाहते हो, और उसकी अलाइनमेंट क्या होगी, उसकी जस्टिफाई सेक्शन क्या होगा, वो सब चीज़ें यहाँ से हम कंट्रोल करते हैं। उसके बाद मैं चाहता हूँ कि मैं इस सेक्शन में आके इसके फुटर में कुछ बॉटम वाले सेक्शन में कुछ डिज़ाइन वगैरह मुझे ऐड करने हैं, तो वो कैसे कर सकता हूँ। सिंपल स्टाइल में आऊँगा मैं यहाँ पे, यहाँ पे शेप डिवाइडर का ऑप्शन मिल जाता है, इसमें बॉटम में जाऊँगा। अब यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आते हैं, माउंटेन्स का हो गया, इस तरीके से माउंटेन का हो गया। अब यहाँ पे कुछ मुझे पर्पल कलर वगैरह ऐड करने तो कैसे कर सकता हूँ, सिंपल इस पर जाऊँगा, ये वाले कलर ऐड हो गए, या फिर मैं यहाँ पे ये वाला कलर ऐड करता हूँ इस तरीके का ऑप्शन ऐड करने के लिए मैंने इसको अपडेट कर दिया। यहाँ पे रिफ्रेश करूँगा, ये वाला ऑप्शन इस तरीके से ऐड हो जाएगा। अब फॉर्म थोड़ा ऊपर नीचे हो रहा है, अगर मुझे इसको सेट करना है तो नीचे आऊँगा, इसकी पैडिंग में स्पेसिंग में 150 कर देता हूँ ताकि थोड़ा और नीचे हो जाए। ये अपडेट कर देंगे, यहाँ से रिफ्रेश कर देंगे तो वो हमारा जो डिज़ाइन है थोड़ा नीचे आ जाएगा, देखने में थोड़ा अच्छा लगेगा। इस तरीके से अलग-अलग सेक्शन पे, अलग-अलग डिज़ाइन पे, अलग-अलग चीज़ों से अलग-अलग काम हम कर सकते हैं। एंड यहाँ पे आपको जनरल का ऑप्शन मिलता है, स्टाइल का ऑप्शन मिलता है और एडवांस का ऑप्शन मिलता है। एडवांस में आपके रिस्पॉन्सिव कंडीशन होती है, डिस्प्ले कंडीशन होती है, जैसे कि मैंने आपको कहा था display condition user state, user role, browser या फिर ऑपरेटिंग सिस्टम के बिहाफ पे हम कर सकते हैं। रिस्पॉन्सिव कंडीशन क्या रहती है, hide on desktop, hide on tablet, hide on mobile. इस तरीके से आप सेक्शंस को, पर्टिकुलर सेक्शन को, फॉर एग्जांपल मैं ये वाला सेक्शन, ये ट्रस्टेड बाय वाला जो सेक्शन है, एक बार इस पे जाएंगे, इस पे जाएंगे, ये वाला कंटेनर, जो ये वाला कंटेनर है, हेडिंग है, कंटेनर है और कंटेंट, ठीक है। जो ये वाला सेक्शन है, मैं नहीं चाहता कि ये मोबाइल में दिखे या फिर डेस्कटॉप में दिखे, तो मैंने यहाँ पे इसको कर दिया हाइड ऑन डेस्कटॉप, अपडेट।
अभी यहाँ पे ये दिख रहा है ट्रस्टेड बाय ये वाला ऑप्शन। अब मैं यहाँ पे रिफ्रेश करूँगा और चेक करूँगा ये वाला ऑप्शन मुझे दिखता है या फिर नहीं दिखता। तो सिंपल है, आपके सामने वाला ऑप्शन चला गया है। अगर मैं दोबारा यहाँ से इसको ऑन कर दूँगा, अपडेट कर दूंगा, देन वो दोबारा से मुझे विजिबल होना शुरू हो जाएगा रिफ्रेश करके, सिंपल। तो इस तरीके से ये वाले रिस्पॉन्सिव कंडीशन वाली चीज़ें काम करती हैं। जेड इंडेक्स क्या होता है, लेयर के ऊपर काम करने के लिए होता है। एक ही एक ही प्लेस पे दो लेयर हैं, दो ऑप्शन हैं, दो कंटेनर हैं, उनको ऊपर नीचे करने के लिए जेड इंडेक्स को हम यूज़ करते हैं। एंड स्टाइल में आके हम उसके बैकग्राउंड हो गया, उसका कलर हो गया, एंड उसके जो बॉर्डर्स हो गए, उसका होवर हो गया, या फिर उसकी बॉक्स शेडो कुछ वगैरह हमें क्रिएट करनी है वो सब कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पे शेप डिवाइडर मैंने आपको बता दिया, स्पेसिंग में नॉर्मल हम पैडिंग एंड मार्जिन से प्ले करते हैं। अलग अलग ब्लॉक की अलग अलग चीज़ें मिलेंगी, मगर जनरल स्टाइल एंड एडवांस भी आपको तीनों सेम मिलेंगे, जैसे कि आपको एलिमेंटर में भी मिलता है। तो इस तरीके से आप कोई भी ब्लॉग यहाँ से उठा सकते हो, कोई भी डिज़ाइन आप उठा सकते हो, जैसे कि मैंने आपको कहा था बना बनाया डिज़ाइन आप उठा सकते हो, या फिर आप पैटर्न्स को उठा सकते हो। यहाँ पे बहुत सारे आपको पैटर्न्स मिल जाते हैं कैटेगरी वाइज, चाहे वो अबाउट सेक्शन का हो, कॉल टू एक्शन हो, client हो, कॉन्टैक्ट हो, एफ ए क्यू हो, फीचर्स हो, हेडिंग हो, हीरो सेक्शन हो, अलग अलग बहुत सारे सेक्शन आपको मिल जाते हैं। इवन आप यहाँ पे डार्क या फिर लाइट वेट में, लाइट कलर में चाहते हो वो वाले से भी फिल्ट्रेशन लगा सकते हो कि आपकी थीम क्या है, लाइट कलर थीम है, डार्क कलर थीम है, उसके अकॉर्डिंग भी आप उठा सकते हो। इवन आप वायर फ्रेम्स भी उठा सकते हो, जैसे कि मैंने आपको बताया था, अगर आप एक डिज़ाइनर हैं, freelancer हैं, client के लिए काम करते हैं, उनको पहले आपको डिज़ाइन नहीं खाली वायर फ्रेम दिखाना होता है कि इस स्ट्रक्चर में हमारी website बनेगी। तो अब यहाँ पे आप वायर फ्रेम्स भी क्रिएट कर सकते हैं, चाहे वो अबाउट अस का हो, कॉल टू एक्शन का हो, एफ ए क्यू का हो, फीचर्स का हो, हीरो सेक्शन हो, प्रोफाइल हो, सर्विसेज हो, टीम हो, टेस्टिमोनियल हो। इस तरीके से अलग अलग बहुत सारे आपको वायर फ्रेम मिल जाते हैं। उनको सेलेक्ट करना है आपको, जस्ट इंपोर्ट करना है, वो आपकी website के अंदर उस प्लेस पे आ जाएंगे। देन आप client के साथ उसको शेयर कर सकते हैं। अप्रूवल मिलने पे वहाँ पे इमेज की जगह पे इमेज, कंटेंट की जगह पे कंटेंट, या फिर बैकग्राउंड में जो भी आपने कलर वगैरह रखना हो अपनी थीम के अकॉर्डिंग उसको आप ऐड कर सकते हैं। तो इस तरीके से ये टेम्पलेट वाले सेक्शन भी काम करता है। तो यहाँ पे मैंने सिर्फ इस पूरे website के अंदर एक थीम जो कि एस्ट्रा रखी थी और एक हमारा Plugin जो कि Spectra का था, जिसको मैंने यूज़ करके इस तरह का डिज़ाइन बनाया है। मतलब डिज़ाइन क्या बनाया है, हमने टेम्पलेट कॉल किया है और ये सब चीज़ें कॉल करके हमने सेट की हैं और अपने आपके सामने मैंने करके दिखाया है। दो टेम्पलेट, एक तो पहले दिखाया था और एक ये। इसी तरीके से आपको कोई भी डालना हो आपकी कैटेगरी के अकॉर्डिंग आपको आना है यहाँ पे, और अलग अलग तरह के बहुत सारे डिज़ाइन आपको मिल जाते हैं। वो सारे के सारे फ्री हैं, ये कोई भी इसमें प्रीमियम नहीं है, कोई भी पेड नहीं है, सारे के सारे ये फ्री हैं। आप कोई सा भी डिज़ाइन यूज़ करना चाहो, बस आपको सिंपल उस पर क्लिक करना है और उसको इंपोर्ट करना है। उसमें आपको बड़े सारे अलग अलग टाइम पूरे मतलब कलेक्शन मिल जाती है website की, होम, अबाउट, सर्विसेज, टेस्टिमोनियल। आपको जैसे कि ये वाला सेक्शन है, इसमें होम पेज में गए, होम में इंपोर्ट कर दिया। अबाउट द पेज पे जाओगे, अबाउट में जाओगे, अबाउट को इंपोर्ट करोगे, ऐसे अलग अलग पेज पे अलग अलग को आपको इंपोर्ट कराना होगा। और इस तरीके सिंपल से कॉल करा के आप अपनी website को रेडी कर सकते हो। बाद में अपने कंटेंट को चेंज करके, अपनी इमेजेस को चेंज करके अपनी website को फटाफट से आप लाइव कर सकते हो, अपने बिजनेस को लाइव कर सकते हो। सो, मुझे लगा था कि मुझे इस Plugin के बारे में आपको बताना चाहिए, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त Plugin है, जिसमें कि आपको ये सारे फीचर्स मिल जाते हैं इतने सारे, जिसके लिए कि आपको अलग अलग प्लगइन्स को यूज़ करना पड़ता था, अलग अलग तरीके से चीज़ों को यूज़ करना पड़ता था। बट अभी तो मैंने इसमें आपको चीज़ों को बताया कैसे यूज़ करना है, उसका क्या मतलब है, कैसे क्या चीज़ें होती हैं। आप चाहते हो कि पूरा मैं स्क्रैच से, मतलब कि आप चाहते हो कि मैं पूरे इस पेज पे आऊँ, यहाँ पे एक नया पेज बनाऊँ और नया पेज बना के प्रॉपर से तरीके से मैं यहाँ पे मतलब गुटनबर्ग के जो ब्लॉक्स होते हैं उनको यूज़ कर करके एक एक चीज़ को पूरा पेज बनाऊँ, तो उसके लिए आप मुझे कमेंट करो, मैं आपको यहाँ पे आके पूरे जितनी भी चीज़ें होती हैं सारी इसकी एक एक डिटेल में सारी चीज़ें बताऊंगा। सो हम यहाँ पे आएंगे, इसके जितने भी Spectra के ब्लॉक्स होते हैं उन ब्लॉक्स को डिज़ाइन के अकॉर्डिंग यूज़ करके अपने पूरे डिज़ाइन को हम कंप्लीट करेंगे। बट उसके लिए आपको मुझे कमेंट करना पड़ेगा, इस video पे पॉजिटिव रिस्पॉन्स दिखाना पड़ेगा। अगर सारी चीज़ें आपकी तरफ से मिलेंगी मुझे तो मैं पूरा स्क्रैच से इस Plugin को यूज़ करके एक अच्छा सा ब्यूटीफुल डिज़ाइन हम कैसे बना सकते हैं, या फिर जो डिज़ाइन मैंने यहाँ पे दिखाया है सेम एज अ डिज़ाइन हमारे को खुद अपने आप बनाना हो, टेम्पलेट को इंपोर्ट ना करना हो, तो भी हम बना सकते हैं बहुत ही आसानी से इस सारे विजेट्स मतलब ब्लॉक्स को यूज़ करके। तो आपको कमेंट करके मुझे बताना है video कैसी लगी। अगर आप चाहते हो उस तरह की video तो आप मुझे कमेंट करना, then मैं उसके ऊपर भी video बनाऊंगा, पूरी कोशिश करूंगा। तो यहाँ पे मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये video अच्छी लगी होगी, यूज़फुल रही होगी आपके लिए। आगे जाके आपको काफ़ी सारे जो अलग अलग तरह के plugins को यूज़ करना पड़ता है वो नहीं करना पड़ेगा, एक ही जगह आके सारे काम आपके हो जाएंगे बहुत आसानी से। और आपको video अच्छी लगी तो video को लाइक करना, लोगों के साथ शेयर करना। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर देना। जल्दी मिलेंगे इसी तरह की यूज़फुल video के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।